सात्यों नमस्कार एक बार फिस स्वागत है आपका देभूमी उत्राखंड की इनकूप शुरत वादियों से इस समय हम खड़े हैं राश्टिया राजमार्ग है यहां से जो जो जी सड़क जारी है यह सड़क के लिए दमार यहां से लगवक से कीलोमीस ओर ठीक सामने है chỉए और यहां से प्रकरति का बहुत ही सुंदर न जा रहा है आप ठीक नीचे देख सकते हो यह एक cricket ground है गंगा किनारे मंदा के नदी के तर्ट पर जो की काभी शुंदर रमणीक है और ठीक सामने आप देख सकते हो यह डमार गाउं की खुबसुरत लोकेशन तो यह देख सकते हो आप नेशनल हाइवे और आप देख सकते हो ये गड़वाल एक्सप्रेस जी एमोई हो की ये बस सुन्दर सी जो अभी अपने रिशी केस के लिए जा रही है तो ये शड़क का जो आप नजारा देख से तो काफी सुन्दर है और बहुत अच्छे से सड़क बन चुकी है अब तो य यहां के आप लोकेशन देखेंगे तो बहुत ही शुन्दर यह देखिए ग्विर्याद का फूल कितना शुन्दर और रमनिक दिख रहा है और यहां से ठीक नीचे यह मंदा किनी नदी जो की हाल फिलाल अभी काफी सूक चुकी है गर्मी के समय पे इसका जो प्रबाव है ब देज हो जाता है और यह कम इसलिए भी है क्योंकि कुंड में जो डैम बना है तो सुरंग के जरिये बेटू बगड में निकलता है पानी तो थोड़ा इस गंगा का प्रभाव उससे भी कम होगा क्योंकि आधा पाने डिवाइड हो चुका है तो फिलाल आप देख सकते हो यह गेवली गाओं के समीप का यह बहुत ही शुन्दर आलोकिक द्रिश्या और यह राष्टिया राजमार्ग तो साथियो वीडियो को जादा से जादा शेयर करें और लाइक जरूर करें और कमेंट जरूर करें अगर पेज पर नए हो तो पेज को फॉलो भी करें चैदेभू में उतरा खंड